नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल civil engineering chapterwise में। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं types of railway crossing. Railway crossing यानी कि जब दो Railway ट्रैक एक दूसरे को क्रॉस करते हैं तो वो कैसे कैसे टाइप से क्रॉस करते हैं। तो इसमें फर्स्ट है हमारा Vee crossing और इसी को हम acute angle crossing भी बोलते हैं। नेक्स्ट है हमारा Obtuse angle crossing, इसी को हम Diamond crossing के नाम से जानते हैं। और थर्ड और लास्ट हमारा Square crossing. ओके, तो इन सभी टॉपिक्स को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो भी लोग मेरे चैनल पे नए हैं या जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब बटन को प्रेस कीजिए। साथ ही साथ ये जो बेल आइकन है इसको आप ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिले और आप इन सब का बेनिफिट ले सकें। अगर आपको कंटेंट अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, मुझे बताइए आपको ये कैसी लगी। Types of crossing, okay, तो इसमें फर्स्ट हमारा Vee crossing और इसी को एक्यूट एंगल, सेकंड है Obtuse angle crossing और थर्ड है Square crossing. तो इसमें मेन बात क्या है, एंगल के रिस्पेक्ट में हमने इसको डिवाइड किया है, ठीक है। एक्यूट एंगल क्या होता है अगर आपको पता है तो ठीक है, नहीं पता तो मैं बता देता हूँ। जो एंगल हमारा 90 डिग्री से छोटा हो उसको हम एक्यूट एंगल बोलते हैं, ओके। जो एंगल हमारा 90 डिग्री से बड़ा हो उसको हम Obtuse एंगल बोलते हैं, ओके। और जो एंगल हमारा 90 डिग्री हो उसको हम राइट एंगल बोलते हैं, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिए, नाम पे ही ये हमारा बिल्कुल डिजाइन किया गया है Crossing. तो फर्स्ट देखते हैं हमारा आता है एक्यूट एंगल और इसी को हम Vee crossing भी बोलते हैं। तो देखिए ये सारी टर्म्स जो इसमें बोली गई हैं, इसमें दिखाई गई हैं, इन सबको हमने डिस्कस कर लिया है प्रीवियस वीडियो में। तो इसमें हम देखते हैं Crossing के बारे में। एक्यूट एंगल, यहाँ पे आप देखिए ये जो एंगल यहाँ पे फॉर्म हो रहा है ये, ये हमारा 90 डिग्री से छोटा है, तो इसीलिए हमने इसको acute angle crossing बोला है, ठीक है। In this case angle between rails of two track that is main and branch track are in acute angle, okay. Main और ब्रांच जो ट्रैक हो उनके बीच में जब Crossing हो और एंगल उसके बीच में 90 डिग्री से कम बने तो उस Crossing को हम बोलते हैं acute angle crossing, okay. This is very common type of rail crossing, सबसे कॉमन टाइप का है। इसको हम Vee crossing भी और फ्रॉग Crossing भी बोलते हैं, ओके। आपको अच्छे से याद रखना है एक्यूट एंगल यानी कि 90 डिग्री से छोटा एंगल, ठीक है, तो वो हमारी होगी acute angle crossing. अब देखिए एक्चुअल फिगर में ये कुछ ऐसा दिखाई देता है, ठीक है।
ये हमारा मेन ट्रैक है और इस ट्रैक से डाइवर्ट ये हमारा सेकेंडरी और ब्रांच ट्रैक है और इनके बीच में ये जो एंगल है ये हमारा 90 डिग्री से कम है, तो इसको हम Acute angle crossing बोलेंगे। ठीक है, अब देखते हैं Obtuse angle crossing और Diamond crossing. Okay, in this crossing two acute angles and two obtuse angle. इसमें दो तो आपके एक्यूट एंगल बनते हैं और दो उसमें ऑब्ट्यूस एंगल बनते हैं। ठीक है, उसकी वजह से जो Crossing होती है तो उसको हम बोलते हैं Obtuse angle crossing और Diamond crossing. ठीक है, जैसे ये आप देख सकते हैं, एक ये ट्रैक और एक ये ट्रैक, इनकी वजह से ये एंगल आपका एक्यूट है और ये एंगल आपका एक्यूट है, दो इसमें एक्यूट एंगल, और यहाँ पे आपका ऑब्ट्यूस एंगल बन रहा है, यहाँ पे आपका ऑब्ट्यूस यानी कि 90 डिग्री से बड़ा एंगल बन रहा है और इसकी वजह से एक बीच में डायमंड शेप बन गई है। ठीक है, ये जो रोम्बस शेप है तो इसको हम डायमंड शेप भी बोलते हैं, तो इसी के नाम पे इसको हम ऑब्ट्यूस एंगल भी बोलते हैं और Diamond crossing भी इसी को हम बोलते हैं। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है, इसमें दो आपके एक्यूट एंगल होंगे और दो इसमें ऑब्ट्यूस एंगल होंगे। ठीक है, और बीच में बनेगा आपका डायमंड, तो इसी को हम Diamond crossing भी बोलते हैं। अब ये देखिए, ये है हमारा Diamond crossing का एक रियल इमेज। इसमें आप देखिए ये बीच में हमारा डायमंड फॉर्म हो रहा है। ठीक है, यहाँ पे एंगल हमारा 90 डिग्री से बड़ा बन रहा है, यानी कि ऑब्ट्यूस एंगल है। यहाँ पर भी 90 डिग्री से बड़ा है और यहाँ पे जो एंगल है ये 90 डिग्री से छोटा है। ठीक है, तो इस टाइप की Crossing को हम बोलते हैं Obtuse angle crossing और Diamond crossing. ठीक है, तो अब आता है next Square crossing. Square crossing में क्या है, जब Railway ट्रैक एक दूसरे को क्रॉस करे और उसमें 90 डिग्री का एंगल बने, ठीक है, 90 डिग्री का एंगल, तो उसको हम ये देखिए राइट एंगल, ठीक है, इसी को राइट एंगल और 90 डिग्री का एंगल बोलते, तो उसी को हम Square crossing बोलते। ठीक है, ये भी एक टाइप की Square crossing ही होती है, बट इसमें थोड़ा सा डिफरेंस होता है। अब ये देखिए रियल में ये कैसी दिखाई देती है, ये है हमारी Square crossing. ठीक है, आप देख सकते हैं ये एक ट्रैक है, दूसरा ट्रैक ये है, फिर जो क्रॉस करते वक्त इनके बीच में ये जो एंगल है ये हमारा 90 डिग्री, ये भी 90 है, ये भी 90 है, इस तरफ भी 90 है और इस तरफ भी 90 है। ठीक है, चारों तरफ इसके 90 डिग्री का एंगल होता है, तो ये हमारा Square crossing कहलाता है। ठीक है, आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Thank you for watching. जय हिंद।